StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, study iq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज का जो टॉपिक है, जो आज की हमारी कहानी है, वो आपके लिए हिस्ट्री के मायने से भी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपने पढ़ा होगा ठग सप्रेशन के बारे में, ठगों का दमन जो हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान, उसके बारे में। आज की हमारी कहानी इन्हीं ठगों में से एक सबसे बड़े ठग की है, Thug Behram जमींदार। वो ठग जिसके नाम पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है और उस रिकॉर्ड का टाइटल है मोस्ट प्रोलिफिक मर्डरर। एक ऐसा ठग जिसने 50 सालों में एक रुमाल से 931 लोगों की हत्या की, 931 मुसाफिरों, मुसाफिरों की हत्या की। लॉर्ड विलियम बेंटिक इस समय जब भारत के गवर्नर जनरल बने, उन्होंने इस पूरी ठग समस्या के लिए क्या किया ये भी आपको आज बताने वाले हैं। साथ ही कैसे इस ठग की समस्या से परेशान लोगों ने ब्रिटेन से आए एक पुलिस ऑफिसर को अपना हीरो बना लिया था इस समय, ये भी आपको बताने वाले हैं। और साथ ही आपको बताएंगे Thug Behram जमींदार और बाकी जो ठग थे वो काम कैसे करते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान उस समय में। तो ये सब आज आपको बताने वाले हैं। और साथ ही ये जो अफसर जो आए थे ब्रिटेन से, ये कैसे उन लोगों के हीरो बन गए और साथ ही आपके और हमारे बचपन से उनका नाम जुड़ गया। अब ये इनका नाम आपके हमारे बचपन से जुड़ा कैसे, ये भी आपको इस वीडियो के एंड में बताएंगे। तो शुरुआत करते हैं। भारत में जो ठगों की जो समस्या थी, जो ठग बढ़ना शुरू हुए वो 14वीं शताब्दी से, फोर्टीन सेंचुरी से ये लोग इनका बढ़ना शुरू हो चुका था। और 1750 तक आते आते करीबन ये जो 1350 से लेके 1400 का जो समय था, उस समय से ठग बढ़ना शुरू होते हैं। और 1750 तक आते आते इस तरह का हो चुका था जो ठगों का काम था कि कई सारे ऐसे घर थे, कई सारी कम्युनिटीज थी जिन लोगों का प्रोफेशन ही बन चुका था ठगी का काम, और वो ठगी का काम करते थे लगातार। और इसी के चलते 1765 में, 1765 में मध्य प्रदेश के जबलपुर के एक पास एक गांव में एक ठग का जन्म होता है, एक बच्चे का जन्म हुआ एक ठग के परिवार में, नाम था बहराम। अब ये जो बहराम था, ये बचपन में जो बच्चा था, जब ये बहुत ही शांत स्वभाव का लड़का था, घर वालों का जो काम था वो ठगी का ही काम था, उनका काम ही यही था कि वो लो-, मुसाफिरों से ठगी करते थे। 10 साल की उम्र तक ये बहुत ही शांत बच्चा रहा, लेकिन 10 साल की उम्र में करीबन 1775 में Thug Behram को एक दूसरा बड़ा ठग मिलता है और ये उसके साथ में, ये जो बच्चा था 10 साल का, ये उसके साथ में हो लेता है। अब जब यहाँ से इसको एक ठग मिलता है, ये अपना काम शुरू करता है। और करीब इसके बाद 1790 में जब इसकी उम्र 25 साल की थी, इसने खुद से ठगी करना शुरू कर दिया लोगों के साथ, अपना ग्रुप बना के, अलग से अपना ग्रुप बना के इस पूरे जबलपुर वाले इस पूरे रीजन में, मध्य प्रदेश में इसने ठगी का काम करना शुरू किया। अब ये यहाँ से एक्टिवली जब काम करना शुरू कर देता है तो इनका काम था कि दिल्ली से जबलपुर का जो ये रूट हुआ करता था उस समय, सन 1790 की बात कर रहा हूं मैं, उस समय जो दिल्ली से जबलपुर का जो रूट हुआ करता था, इसके बीच में कई सारे इन्होंने ऐसे पॉइंट्स बना रखे थे जहां पे ये लोग जो मुसाफिर होते थे उनके साथ में लूट करते थे और उसके बाद सिर्फ लूट नहीं, उन्हें मार भी देते थे।
ये वो दौर था जब लोग जो मुसाफिर थे वो अकेले नहीं निकलते थे, ये लोग काफिलों में सफ़र करते थे। कई सारे मुसाफिर एक साथ एकजुट होकर ग्रुप में चला करते थे। 1790 ये जो रूट था, इस रूट से लोगों के गायब होने की खबरें आती रही, लगातार आने लगी थी खबरें कि दिल्ली से ग्वालियर वाला जो ये जो रूट है, भोपाल जाने वाला, इस पे लोग गायब होने लगे थे। अब कई सालों तक ये लोग मिलते भी नहीं थे। ये सब जो चीज़ें चलती हैं तो इस रूट के बारे में आपको बता दें, इस रूट के बीच में ग्वालियर, बीना, कटनी और भोपाल, ये जो जगह थी, ये इनके मेन पॉइंट हुआ करते थे इन ठगों के, जहाँ पे ये लोग अटैक करते थे लोगों के ऊपर। और ये जो रास्ता है दोस्तों दिल्ली से भोपाल तक का, इसके बीच में पहले आगरा पड़ता है दिल्ली से, उसके बाद ग्वालियर आता है, फिर विदिशा, बीना, और ऐसे होते हुए ये रास्ता पूरा जबलपुर तक जाता है। तो ये अलग अलग रीजन्स में भी बटा हुआ है। आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो चंबल रीजन आता है इसके बीच में, इसी, इस पूरे रूट पे, उसके बाद मालवा रीजन आता है मध्य प्रदेश का, और कई सारी स्टेट्स भी चेंज होती हैं लगातार। अगर आप देखें दिल्ली से ग्वालियर जाते ही तो ग्वालियर, दिल्ली से ग्वालियर के बीच में आपका दिल्ली, उसके बाद में आपका ये जो हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश, तो ये ऐसे पांच स्टेट्स भी बीच में इसमें चेंज हो जाती हैं, आ जाती हैं। काफ़ी बड़ा इलाका था और काफ़ी बड़ा एरिया ये फैला हुआ। हाईली एक्टिव बताया जाता है उस समय मुसाफिरों के ट्रैवल के लिए। कई सारे मुसाफिर इसी रूट से ट्रैवल करते थे, अलग अलग स्टेट्स के भी मुसाफिर इसी रूट से निकलते थे। हज़ारों लोग अब यहाँ पर गायब होने लगे अचानक से, और ये अंग्रेज़ों के लिए भी उस समय एक बहुत बड़ा सवाल बन चुका था कि आखिर ये लोग जा कहाँ रहे हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, आप लोग अगर यूपीएससी सीएसई की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की, और आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, तो यहाँ पे भारत का best affordable education platform study IQ आपके लिए लेकर आया एक programme P two I prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है। यहाँ पे आपको प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। साथ ही बहुत सारी आपको यहाँ पे सहूलियतें मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको जो दो बैच हैं वो मिल जाते हैं, एक मॉर्निंग बैच है, एक इवनिंग बैच है। इन दोनों बैचेज में से अपनी सहूलियत के हिसाब से आप एक बैच चूज़ करिए। आप जब ये बैच चूज़ करेंगे, नीचे आपको एक कोड दिख रहा होगा, वीजे लाइव। इस कोड को लगाते ही यहाँ पर आपको जो पैंसठ हज़ार का कोर्स है वो तीस हज़ार रुपये में मिल जाता है। आप एक बहुत बड़ा डिस्काउंट तो लेंगे ही इस कोड को लगाते ही, लेकिन यहाँ पर आप अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत भी बनाने वाले हैं। तो जल्दी से जल्दी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख जाएंगे, दिख जाएगा कोर्स का, वहाँ पे जाइए, लिंक पर क्लिक करिए, इस कोर्स को, इस कोड को लगाइए और ये कोर्स परचेज करिए। धन्यवाद। तो अब यहाँ पर Thug Behram ने अपना काम करना शुरू कर दिया था और साल 1800 आते आते उसके खुद के गिरोह में, उसके ठग के खुद के गिरोह में 200 लोग हो चुके थे, 200 ठग, और वो इनका सरदार था। अब यहाँ पर ये जो ठग होते थे, इनकी खुद की अपनी मान्यताएं होती थी, इनकी अपने खुद के रीति रिवाज होते थे, कायदे कानून नियम होते थे।
ये जो ठगों के ग्रुप होते थे, इनमें बताया जाता है कि दोनों धर्मों के, हिंदू मुसलमान दोनों धर्मों के लोग होते थे और ये लोग सबके सब जो थे ये माँ काली के डिवोटी खुद को मानते थे, ये खुद को माँ काली का भक्त मानते थे। और बताया जाता है कि जब काम पर निकलते थे तो चाहे हिंदू हो या मुसलमान, सभी जयकारा लगा के निकलते थे। साथ ही ये जो काम पे जाना होता था इनका, ये इसको जिताई पर जाना कहते थे। इसको इन्होंने शब्द जो दिया था वो था जिताई पर जाना। तो जिताई पर जाते समय पे जयकारा लगाते थे, उसके बाद जिताई से आने के बाद में, काम पूरा होने के बाद में, मुसाफिरों की से लूट करने के और हत्या करने के बाद में, उसके बाद में ये लोग पूजा पाठ करते थे। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई जाती हैं। माना जाता है कि जो ठग थे वो ये मानते थे कि उनके ऊपर कुदाल देवी का आशीर्वाद है और जिसके चलते वो ये काम बखूबी कर पाते हैं। और साथ ही इनके यहाँ पे कुछ बहुत स्ट्रिक्ट नियम होते थे। उनमें से तीन नियम ऐसे थे, जो पहला नियम जिसमें से था कि ये काम करते हुए खून नहीं निकलना चाहिए, मतलब ये जो मुसाफिरों की, ये जो मारते हैं मुसाफिरों को, इसमें खून नहीं निकलना चाहिए। तो इसके लिए ये लोग एक अलग तरीका अपनाते थे, वो हम आपको आगे बताने वाले हैं। पहला नियम ये था कि खून नहीं गिरना चाहिए नीचे। दूसरा नियम ये था कि बच्चों और महिलाओं के ऊपर कोई अत्याचार नहीं होगा, उन्हें नहीं मारा जाएगा। और तीसरा नियम ये था कि जब तक उम्मीद ना हो सामने मुसाफिर से माल मिलने की या उसके पास से कुछ बरामद हो सकता है, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ मिल सकती है, तब तक उस पर हमला नहीं किया जाएगा, उसको मारा नहीं जाएगा। तो ये तीन इस तरह के नियम थे। साथ ही इन ठगों की उस समय पे एक सीक्रेट लैंग्वेज हुआ करती जिसमें बात करते थे। इस लैंग्वेज का नाम था रामसे। रामसी नाम की इस लैंग्वेज से ये लोग बात करते थे एक दूसरे से। अब ये अपना काम कैसे करते थे ये समझिए। ये जो ठग थे ये तीन ग्रुप्स में बट जाते थे। ये अपने जो तीन अलग-अलग दस्ते बना रखे थे इन लोगों ने। एक दस्ता जो था वो सबसे पीछे चलता था, एक बीच में चलता था और एक सबसे आगे चलता था। अब ये जो तीनों दस्ते थे इनको कनेक्शन में रखने के लिए तीन चार ऐसे लोग होते थे इस गिरोह के जो टोलियों में अलग-अलग निकल के कनेक्ट रखने का काम करते थे सारे ग्रुप्स को, आगे जाके पीछे जाके बताने का काम करते थे कि क्या चल रहा है किस ग्रुप में, किस दस्ते में क्या चल रहा है। तो इसी के चलते ये लोग इस तरह से यहाँ पे काम करते थे। अब ये सारे जो ठग थे ये एक तरह के बहरूपिया तरह के लोग हुआ करते थे, नाचना गाना इनको आता था। इसके बाद में ये लोग किसी भी धर्म के हिसाब से किसी भी मुसाफिरों की टोली को देखकर उसके अकॉर्डिंग अपना भेष बदल लेते थे। हिंदुओं की टोली आ रही है तो हिंदू बन जाते थे, मुस्लिम आ रहे हैं तो मुस्लिम बन जाते थे। इन लोगों को मुस्लिम हिंदू रीति रिवाज भी पता होते थे सारे। कभी ये लोग हाँ तीर्थयात्री बन जाते थे, कभी ये लोग शव यात्रा निकालने वाले बन जाते थे। तो इस तरह से ये लोग काम करते थे अपना भेष बदल कर। अब ठगों का जो सरदार होता था इनमें, वो एक तरह से बहुत ही ज़्यादा पढ़ा लिखा इंसान दिखता था। मतलब वो सिर्फ दिखने में होता था ऐसा कि जो पढ़ा लिखा इंसान दिखे, और वो मेन लीड करता था पूरे इस इनके गैंग को।
Behram जो था, जो Thug Behram था, वो अपने 200 लोगों के, 200 ठगों के ग्रोह का लीडर था, वो सरदार था। वो भी बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा सा इस तरह से दिखता था, सामने से देख के कोई समझ नहीं सकता था कि ये कोई ठग है। तो अब ये लोग ऐसे काम करते थे कि इन्होंने अपने काम जो थे वो बांट रखे थे। पहला काम था कि ये लोग शिकार को पहचानते थे। जब कोई मुसाफिरों की टोली आ रही होती थी इस रास्ते पे, दिल्ली से भोपाल, दिल्ली से जबलपुर वाले, तो यहाँ पे ये उसको पहले टोली को पहचानते थे किसको, किस मुसाफिरों की टोली को निशाना बनाना है। इसके बाद में तीन ग्रुप्स में बढ़ जाते हैं जो आपको बताया। एक ग्रुप उसके पीछे चलता था ठगों का, एक ग्रुप साथ में हो लेता था इन मुसाफिरों के, और एक जो ग्रुप होता था वो आगे, सबसे आगे चलता था। अब आगे वाले ग्रुप का ये काम था कि एक पॉइंट पर आके उन्हें वहाँ पे कब्र खोदनी होती थी। वो वहाँ पे बहुत बड़ा एक गड्ढा करते थे और ये कब्र जो खोदी जाती थी वो इस तरह से होता था कि ये जो बीच में जो कनेक्शन में रखते थे इन पूरे तीनों ग्रुपों को ठगों के, जो तीन चार लोग, वो जाके बता देते थे कि कितने मुसाफिरों के लिए कब्र खोदनी है। तो वो आगे वाला जो दस्ता था ठगों का वो ऐसे काम करता था। पीछे वाला जो दस्ता होता था वो ये देखता था कि कोई खतरा तो नहीं है, कोई कहीं से आ तो नहीं रहा है। और इसी के साथ जो बीच वाला जो दस्ता होता था वो ठगों के साथ में लगातार चलता रहता था। इस बीच मुसाफिरों के साथ जो ठगों का दस्ता चलता था बीच में, उसमें एक एक करके लोग बढ़ते जाते थे, जो ठगों की संख्या थी वो बढ़ती जाती थी तादाद, और ये एक दूसरे से ऐसा दिखाते थे कि एक दूसरे को जैसे जानते नहीं है। बाकी मुसाफिरों को भी यही लगता था कि एक दूसरे को जानते नहीं है, सब लोग साथ में मुसाफिर हैं, आगे चलते चले जा रहे हैं, रास्ता कट जाएगा। तो ये सब चीज़ें लगातार ऐसे चलती हैं। अब होता क्या था इसमें कि जब इन लोगों को कंफर्म हो जाता था एक समय पर आके कि अब जाके अटैक करना है, तो ये लोग कुछ अलग अलग इन्होंने नाम डिसाइड कर रखे थे। कुछ ऐसे नाम थे जो ये लोग बार बार दोहराते थे उस ग्रुप में जो बीच में चलता था। और इसके बाद में जो सरदार होता था उसकी झिरनी का वेट किया जाता था। झिरनी का मतलब होता है, ये लोग जो झिरनी का मतलब यहाँ पे है उसके इशारे का, उसके आदेश का वेट किया जाता था। और ये झिरनी जो थी वो इस तरह से ये लोग कहते थे उसको, जो इन्होंने टर्म्स बना रखे थे कि सुरती खा लो, पान खा लो, हुक्का पिला दो। जैसे ही सरदार ने ये चीज़ बोली है, इसी के साथ ही मुसाफिर के ग्रुप के ऊपर अटैक कर दिया जाता था। लोग इनके हाथ पर पकड़ लेते हैं जो ठग होते थे, और इसके बाद जो सरदार होता था उसके पास में एक रुमाल होता था और उस रुमाल के बीच में मोटे चांदी के ये जो सिक्के होते थे वो बंधे होते थे। सिक्कों को बीच में बांध के उस रुमाल के एक एक करके जो सरदार था वो जाके हर एक मुसाफिर का गला उससे घोंट देता था। और जब ये सिक्के उसके गले पे लगते थे तो ये जो आपका बीच का ये पार्ट होता है गले का, तो यहाँ पे जब वो सिक्के से उसको मारा जाता था तो वहाँ पे वो उसकी मौत हो जाती थी, जो मुसाफिर थे उनकी। अब यहाँ बताया जाता है कि मारने के बाद में जो लूट का जो पैसा होता था उसको लेते थे, सामान लेते थे, और इसके बाद जो आगे वाले जो ठगों के दस्ते ने कब्र जो खोदी होती थी उसमें जाके इनको इस पैटर्न में डालते थे कि जहाँ पे एक तरफ किसी एक जो डेड बॉडी है उसका सर होगा तो दूसरी तरफ उस, आ, दूसरी डेड बॉडी का उसका पैर होगा। तो इस तरह के पैटर्न में सिर एक जगह और एक जगह पैर, इस पैटर्न में ये लोग डाल देते थे उस गड्ढे के अंदर। और इसके बाद बताया जाता है कि कब्र को उस समय रामसे भाषा के अंदर बेक कहते थे और जो कुदाल जिससे ये लोग खुदाई करते थे उस कब्र की, उसको कस्सी कहते थे। तो ये टर्म्स थे उस समय के इनके, जो रामसी भाषा के ये लोग जो सीक्रेट भाषा अपनी यूज़ करते थे। अब जब ये लोग इनको डाल देते थे उस कब्र के अंदर, तो उसके बाद में उसी कब्र के साइड में बैठ के वहाँ पे गुड़ भी खाया करते थे। तो ये एक पूरा प्रोसेस था जिससे ये जो Thug Behram था और ये जो बाकी ठग थे उस समय ये काम करते थे। तो इस तरह से ये जो ठग थे ये अपना काम करते थे। अब यहाँ पे बताया जाता है कि बहराम का आतंक इस तरह का लगातार क्योंकि बढ़ता जा रहा था, तो सन 1800 के आसपास ही इसको अपनी एक साथी मिलती है। और ये जो लड़की थी, ये बताते हैं कि एक अंग्रेज़ लड़की थी जो एक अंग्रेज़ सैनिक की लड़की हुआ करती थी, जो भाग के जंगलों में आ गई थी। उसके बाद इसने बहराम का यहाँ पे साथ ले लिया था। डॉली नाम था इसका। अब ये जो डॉली थी, इसका जब साथ मिलता है बहराम को, तो Thug Behram ने यहाँ पे अपना जो तरीका था वो भी बदला, मुसाफिरों को लूटने का, उनको मारने का। अब यहाँ पे ये लोग क्या करते थे कि मुसाफिरों को जो टोली होती थी उनको हुक्का पिलाते थे, नशा कराते थे। और इसके बाद में जब वो नशे की हालत में होते थे, डॉली इस बीच उनको फंसाती थी अपने ये जो उसकी जाल थे उसमें, क्योंकि बताते हैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी थी वो। तो जब वो इनको फंसा लेती थी, ये लोग नशे की हालत में होते थे, उसके बाद बहराम जो उसके पास में एक पीला और सफ़ेद कलर का रुमाल होता था जिसके बीच में सिक्के बंधे होते थे, उनसे जाके इन ठगों, इन ये जो मुसाफिर थे इनको मार देता था। तो ये लगातार इस तरह से काम करता था। अब यहाँ पे बताया जाता है कि साल 1810 के आसपास बहराम का इस तरह का आतंक बढ़ गया था कि ब्रिटिश जो वहाँ पे ऑफिसर्स थे वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे लोगों के गायब होने से, और वो इसके बारे में कुछ भी जानते नहीं थे कि ये कौन कर रहा है। उनको नहीं पता था कि Thug Behram है इस तरह का जो लगातार इस तरह की चीज़ कर रहा है। बताते हैं कि 1810 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने जो सैनिक थे, जब वो मार्च करते थे, जंगलों की के पास से गुजरते थे, तो उनके लिए एक एडवाइजरी जारी की थी। और ये एडवाइजरी में उन्होंने बताया था कि डकैतों और ठगों से सावधान रहें, सतर्क रहें यहाँ पे जब आप निकलते हैं बाहर। 1820 में इसी के साथ हुआ क्या कि ये जो पूरा इलाका था, ये जो नर्मदा टेरिटरी बताते हैं इस पूरे इलाके को, जो जबलपुर और आपका नरसिंहगढ़ का ये जो एरिया था, यहाँ पे एक ब्रिटिश सीनियर ऑफिसर को, एक ब्रिटिश सीनियर डिटेक्टिव को बुलाया जाता है ब्रिटेन से, और ये इनका नाम था कैप्टन विलियम हेनरी स्लीमन। 1820 में यहाँ पे विलियम हेनरी स्लीमन को नर्मदा टेरिटरी में पोस्ट किया जाता है। और इसके बाद में 1822 में, दो साल बाद ही, नरसिंहगढ़ का उनको इंचार्ज बना दिया जाता है, मध्य प्रदेश के नरसिंहगढ़ का। अब यहाँ पे जब ये इंचार्ज बनते हैं तो ये वही एरिया था जहाँ पे ठगों का आतंक था, डकैतों का आतंक था, और खासकर ठगों का वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रकोप था। एक तरह से लोग वहाँ पे अपना घर बार छोड़ के भी जाने लगे थे इन ठगों की वजह से। तो अब लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। ऐसे ही ठगों में से एक सबसे बड़ा एक और ठग हुआ करता था, आमिर अली नाम का। अब आमिर अली यहाँ पे उसी एरिया में बहुत ज़्यादा अपना भी ग्रो चलाता था बहराम के जैसे ही। तो अब इस बीच हुआ क्या कि डॉली और बहराम के बीच में लड़ाई हुई और ये डॉली जो थी वो बहराम के ग्रुप से अलग हो गई। इसके बाद उसको Thug Behram को अपना दूसरा पार्टनर मिला, आमिर अली, जो एक और बहुत बड़ा ठग था इसी एरिया का। अब यहाँ पे इन दोनों ने साथ में काम करना शुरू किया। आमिर अली के बारे में बताते हैं कि बहुत ही ज़्यादा गोरा चिट्टा एक शख्स था। जो लोग थे वो उसको फिरंगिया के नाम से बुलाते थे क्योंकि वो लगता था अंग्रेज़ों के जैसा ही। यहाँ पे अब जब इन लोगों ने काम करना शुरू किया तो ये और ज़्यादा खूंखार हो गए। इस समय बताते हैं कि कई सारे ऐसे ब्रिटिश ऑफिसर्स थे जिनको इन लोगों ने निशाना बनाया है। इसके बाद जितनी टीम्स जो थी विलियम स्लीमन की, जो कैप्टन विलियम स्लीमन यहाँ पे पोस्ट हुए थे नरसिंहगढ़ में, उन्होंने जो भी डिटेक्टिव्स की टीम भेजी थी जंगलों में इनकी छानबीन करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए, वो टीम के ऑफिसर्स गायब हो गए। पाँच पाँच छः छः ऐसे ऑफिसर्स गायब होते रहे। इसी के साथ 1828 में जब William Bentinck, Lord William Bentinck governor general बनते हैं बंगाल के, तो उनके संज्ञान में भी ये पूरा मामला जो था, ठगों की जो समस्या चल रही थी सेंट्रल इंडिया में, वो उनके भी सामने आई थी और ये मुद्दा उनके सामने भी बहुत बड़ा बन चुका था। और इसी के साथ यहाँ पर जबलपुर में इसी के बाद एक डिपार्टमेंट बनाया जाता है मध्य प्रदेश के जबलपुर में। इस डिपार्टमेंट का नाम था eradication of thug and dacoit. इस नाम से एक डिपार्टमेंट बनता है और इसके हेड बनाए जाते हैं सर विलियम हेनरी स्लीमन। अब जब यहाँ पे इनको कैप्टन स्लीमन को इसका हेड बनाया गया तो इन्होंने कई सारे इसके लिए उपाय किए। इन्हें बोला गया था कि आपको ये जो पूरी समस्या है इससे निपटारा करना है, इसको ख़त्म करना है, ठगों की समस्या को। तो इन्होंने सबसे पहले क्या किया कि ये सोचा कि ये जो दिल्ली से ग्वालियर और ग्वालियर से जबलपुर का जो रूट है, इसके साइड के जंगल काटे जाएं, ये जो एरिया है इसके जंगल को थोड़ा कम किया जाए, जिससे इन लोगों के जो ठगों को जो छुपने का ठिकाना है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ये मुमकिन नहीं था उस तरह से, और ना ही उस तरह से ये जो कटाई थी जंगलों की वो हो पाई उस समय। तो अब यहाँ पे इन्होंने दूसरा एक और चीज़ इसके बाद में ये करना चाहिए कि इन्होंने कहा अपनी टीम से, क्योंकि लगातार इस समय आतंक अब इन लोगों का बढ़ता जाता Thug Behram का और आमिर अली का, तो इन्होंने कहा कि अब एक प्लान बनाओ कि आपको ठगों को पकड़ना नहीं है, आपको सिर्फ इन एरियाज में जाके इन लोगों के बीच में रह के ऑब्जर्व करना है कि कौन आपको ऐसा सस्पेक्ट सस्पेक्टेड लग रहा है, संदिग्ध लग रहा है, जो ठग हो सकता है। तो ऐसा ही इन ऑफिसर्स ने किया इनकी टीम के। ये लोग गए वहां पे जाके जब इन्होंने देखा तो इसी के बीच में करीबन 1834 में इन्हीं चीज़ों के चलते हुए जब लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे वो गवर्नर जनरल बनते हैं भारत के, तो उस टाइम पे उन्होंने क्योंकि खुली छूट दे दी थी कैप्टन विलियम को, आ, विलियम स्लीमन को, तो वहां पे ये हुआ कि इन्होंने जब खुली छूट दी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने और साथ ही में फोर्सेस भी दे दी थी, तो इन लोगों ने 1834 में ही ये जो ठग हुआ करता था आमिर अली, जो बहराम खान, बहराम के साथ में जो काम करता था, इसको पकड़ा। अब यहाँ पे 1834 में पकड़ में आ जाता है आमिर अली।
हुआ यहाँ पे ये कि जैसे आमिर अली पकड़ में आया, इससे पूछताछ करना शुरू की। ये कुछ बता नहीं रहा था, उसका इसको टॉर्चर किया गया, इसकी फैमिली को लाया गया, उनके सामने इससे पूछताछ की गई, उनको भी थोड़ा सा यातनाएं दी गई इस तरह से जब ये बताना चालू करे तो ब्रिटिश ऑफिसर्स ने ये सब कुछ किया और इसी के बाद में इसने धीरे धीरे करके चीज़ें बताना शुरू की। बताया जाता है कि उस समय ठग आमिर अली को मध्य प्रदेश के मंदसौर से पकड़ा गया था। अब यहाँ पे उससे मंदसौर में जब police superintendent captain Medoff Taylor जो वहाँ पे तैनात थे, जब उन्होंने पूछताछ आमिर अली से करना शुरू की तो बताते हैं कि आमिर अली इस तरह से लगातार सब कुछ चीज़ें बताने लगा कि उससे सवाल पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वो एक स्टोरी की तरह स्टार्टिंग से अभी तक का सब कुछ बता रहा था किस तरह से ये लोग काम करते थे, बहराम कैसे काम करता था, क्या चीज़ें होती थी, कैसे ये लोग अलग अलग मुसाफिरों को पकड़ कर मारते थे। तो उसने ये सब चीज़ें बताना शुरू की। और ये वही टाइम था जब जो कैप्टन टेलर थे जो उससे पूछताछ कर रहे थे, उन्होंने अपनी एक किताब लिखना शुरू किया और बाकायदा जितने कन्फेशंस इसने किए हैं, जितने इसके कबूलनामे थे, हूबहू वही कबूलनामे, वही कन्फेशन इन्होंने अपनी किताब में लिखना शुरू कर दिया उस समय से। एक बार बताया जाता है कि जब आमिर अली से टेलर ने पूछा, कैप्टन टेलर ने, कि तुमने कितने लोगों को मारा है, तो आमिर अली का कहना था कि मैंने साढ़े सात सौ लोगों को अभी तक मारा है और वो तो मैं यहाँ पे रुक गया साढ़े सात सौ के नंबर तक, क्योंकि आप लोगों ने पकड़ लिया, वरना मुझे एक हज़ार क्रॉस करना था आंकड़ा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई जाती हैं। इसी के साथ में एक बार बताते हैं कि इन्वेस्टिगेशन के चलते आमिर अली कैप्टन टेलर को एक ऐसी जगह पर ले गया था मंदसौर में ही, जहाँ पे जब खुदाई चालू की गई तो करीबन डेढ़ सौ कंकाल वहाँ से निकले थे। तो ये सब चीज़ें सामने आई। इसी के बीच कैप्टन विलियम स्लीमन की टीम लगातार वो ठगों को पकड़ने के लिए लगे हुए थे, उनकी टीम लगी हुई थी। आमिर अली के कन्फेशन के चलते करीबन इस बीच उसकी टिप से करीबन 1835 तक 200 ऐसे ठग थे जिनके बारे में उसने बताया, उनको पकड़ा गया। और इसी के करीबन चार साल बीत जाते हैं। अभी तक सिर्फ अब एक ऐसा ठग था बहुत बड़ा जो सबसे बचा हुआ घूमता घूम रहा था, और वो था Thug Behram जमींदार। तो अब जो Thug Behram जमींदार था, 1835 से चार साल बीतते हैं, ये किसी के हाथ नहीं आता। और चार साल बीतने के बाद 1839 में करीबन 75 साल की जब Thug Behram की उम्र थी, उसको पकड़ा जाता है। जबलपुर में ही उसको वहां पे पकड़ा गया एक गांव से। और इसके बाद में इसको पकड़ने के बाद जब पुलिस इसको लाई तो बताते हैं कि इसने विलियम स्लीमन से बोला कि मुझे मारिएगा मत, मैं अपने आप ही आपको सब कुछ चीज़ें बताने को तैयार हूँ। और इसके बाद इसने बताना शुरू किया। इसने जब बताया कि लोगों ने, ये जो पुलिस वाले थे, इन्होंने पूछा कि तुमने कितने लोगों को मारा है, तुम क्यों ये काम करते थे, कब से करते थे, तो उसने बताया कि हमारा पुराना घर का काम है, पुराना रीति रिवाज हमारे इस तरह से चले आ रहे थे, हमारा इसी का पूरा काम था घर वालों का भी। और इसके बाद इसने ये संख्या बताई जिससे पुलिस वाले शौक थे, बिल्कुल चौंक चुके थे। उसने बताया कि मैंने अभी तक 931 लोगों को मारा है।
931 मुसाफिरों की हत्या की है। पुलिस वालों ने भी जब पूछा कि तुम ऐसा एग्जैक्ट नंबर कैसे बता सकते हो 931, तो उसका कहना था कि मैंने ये जो 931 लोग हैं इनको मारने के बाद जो अपने जो ग्रुप्स में कितनी बार सामान बांटा है, कितनी बार पैसे बांटे हैं, मुझे इसकी वजह से याद है कि मैंने 931 लोगों को मारा है, मैंने कितनी बार सामान बांटा है, ये नंबर मुझे याद है, इसकी वजह से मैं आपको बता सकता हूँ कि 931 बार मैंने लोगों की हत्या की है। तो अब ये चीज़ जब सामने आती है, ब्रिटिशर्स पूरे जो ब्रिटिश, ब्रिटिश पुलिस ऑफिसर्स थे वो शौक थे। इसी वक्त मंदसौर के जो सुपरिटेंडेंट थे, ये जो कैप्टन टेलर जो अपनी किताब लिख रहे थे, उनकी किताब भी पूरी होती है जो उन्होंने आमिर अली के पूरे कन्फेशंस उसमें लिखे हुए थे। 1939 में उनकी किताब कंप्लीट हुई, उन्होंने इसको पब्लिश भी किया और इस किताब का टाइटल है कन्फेशंस ऑफ अ ठग। ये आपको मिल जाएगी, अवेलेबल है ये ऑनलाइन भी। तो यहाँ पे जो कन्फेशंस ऑफ अ ठग ये जो किताब थी ये पब्लिश होती है और इसके बाद में ये पहली ऐसी किताब थी जिसको एंग्लो इंडियन बेस्ट सेलर का अवार्ड मिला था। तो ये यहाँ पे एंग्लो इंडियन बेस्ट सेलर बनती है किताब। और इसी के अगले साल, क्योंकि अब कैप, आ, कैप्टन विलियम स्लीमन के पकड़ में था Thug Behram, तो अगले साल Thug Behram की सज़ा का भी वक्त आ जाता उन्नीस, अठारह सौ चालीस में। 1840 में इसे सज़ा दी गई और इसके गुनाहों को देखते हुए इसको मौत की सज़ा देनी थी। तो जबलपुर के पास ही Thug Behram को फांसी दी जाती है। यहाँ पे अब इसको फांसी हुई और इसके बाद ही Thug Behram ने जितने भी सबूत बताए थे, जितनी भी इसने कबूलनामे अपने बताए थे, जो इसकी टिप थी, इसकी टिप से बताया जाता है कि 1400 ठगों को उस समय पकड़ा गया था। 1400 ठग यहाँ से पकड़े गए और साथ ही ये जो ठगों से निपटने वाला ये जो डिपार्टमेंट बनाया गया था खासतौर पर इस समस्या को खत्म करने के लिए, इसके जनरल सुपरिटेंडेंट कैप्टन रेनॉल्ड्स ने अपनी एक पूरा ब्यौरा पेश किया था सरकार के सामने, जिसमें उन्होंने बताया था कि एक हज़ार, आ, साठ, एक हज़ार साठ ऐसे ठग हैं जिनका दोष साबित नहीं हुआ, इनमें से 1400 जो ठग पकड़े गए हैं इसमें से, लेकिन जिनका दोष साबित नहीं हुआ ऐसे 1060 ठगों को मलेशिया के एक पेनाक टापू पर ले जाके छोड़ा गया, क्योंकि जिससे वापस यहाँ पे दोबारा ना आ सकें और दोबारा इस तरह का काम ना कर पाए। इसके साथ ही 412 ऐसे ठग थे जिनको फांसी की सजा हुई उनके आरोपों को देखते हुए, और 87 ऐसे थे जिनको लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट हुआ, आजीवन कारावास हुआ। कैप्टन स्लीमन ने भी अपनी यहाँ पे रिपोर्ट पेश की थी इसी साल में 1840 में, गवर्नमेंट को उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट दी। और जितने भी ये ठग थे, ये जितने जितनों को फांसी हुई है 412 ऐसे ठग, इन सभी के अगर आंकड़े देखे जाएं इनके द्वारा मारे गए लोगों के, तो ये जो लिस्ट थी इसमें सबके आंकड़े इस तरह के थे, किसी का 350 लोगों को मारा है किसी ठग ने, किसी ठग ने 400 लोगों को, किसी ने 450 लोगों को। तो ये इस तरह के आंकड़े यहाँ पे इनके दिखते थे। लाखों लोगों को ये लोग, लाखों मुसाफिरों को उस समय ये लोग मार चुके थे। ठगों का इतना बड़ा आतंक था इस पूरे इलाके में।
और साथ ही इस चीज़ को देखते हुए ये इस बात का अंदाज़ा लगाना ये कोई बड़ी बात नहीं है कि 50 सालों के करीबन ये जो ठग था बहराम, इसने 931 लोगों को मारा होगा। इस बात, ये बात बिल्कुल हो सकती है कि इसने 931 लोगों को मारा हो। लेकिन इसी के साथ में जब ये लगातार पूरा प्रोसेस चला इस डिपार्टमेंट का, इसकी कार्रवाई हुई, कैप्टन विलियम स्लीमन ने पूरा बखूबी इस काम को अंजाम दिया। इसी के चलते करीबन जो 50 साल से चल रही सेंट्रल इंडिया और नॉर्थ इंडिया में ये जो ठगों की समस्या थी, आतंक था, Thug Behram का जो आतंक था, 50 सालों का आतंक खत्म होता है। कैप्टन विलियम स्लीमन इसके बाद यहाँ से ग्वालियर गए, ग्वालियर में रेजिडेंट ऑफिसर बने 1843 से अठारह सौ उनचास तक, और उसके बाद में लखनऊ उनका जाना हुआ, लखनऊ में ऑफिसर के पद पर रहे। बताया जाता है कि ये जो एरिया था जहाँ पे ठगों की ये सबसे ज़्यादा परेशानी थी, लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे, इस पूरे एरिया को मध्य प्रदेश के अंदर कटनी के पास एक गांव है, वहां पे उस गांव को नाम दिया गया कैप्टन विलियम स्लीमन के नाम पर। लोगों ने उनको अपना मसीहा, उनको अपना हीरो वहां पे मान लिया था। इस गांव को नाम दिया गया स्लीमानाबाद। ये आज भी वहां पे मौजूद है, आप देखेंगे तो आपको मिलेगा। स्लीमानाबाद कटनी के पास मध्य प्रदेश में एक जगह है जिसको कैप्टन विलियम स्लीमन के नाम पर, उनके ऑनर में नाम दिया गया है। साथ ही विलियम हेनरी, हेनरी स्लीमन ने इस बीच जब ये जितने टाइम भारत में रहे हैं, खासकर इनका ये जो सेंट्रल इंडिया और नॉर्थ इंडिया था, यहाँ पे रहना हुआ, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में इनका बहुत ज़्यादा पोस्टिंग रही है भारत के टाइम पे जब ये रहे हैं यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान। तो captain William Henry, Henry Sleeman ने अपनी बहुत सारी किताबें भी इस बीच लिखी, इन्होंने कई सारी इसकी किताबें भी लिखी हुई हैं। ऐसी ही एक किताब में जब ये यहाँ पे काम कर रहे थे मध्य प्रदेश में ठग डिपार्टमेंट में, इन्होंने ऐसी एक किताब लिखी थी, उसमें इन्होंने एक जिक्र किया था एक किस्से का, जिसमें उन्होंने लिखा था कि एक इंसान का बच्चा है जिसको भेड़िए पाल रहे हैं, जिसको वुल्फ पैक पाल रहा है। ये जब इन्होंने लिखा तो बताया जाता है कि इसी को देखते हुए, इसी से इंस्पायर्ड होते हुए कुछ ही सालों बाद जो रुडयार्ड किपलिंग ने द जंगल बुक करके जो अपनी सीरीज निकाली थी, नॉवेल निकाली थी, ये उन्होंने इसी से इंस्पायर्ड होकर लिखी थी। और इसी के बाद उन्होंने जो मोगली का कैरेक्टर था द जंगल बुक में, वो बनाया था रुडयार्ड किपलिंग ने। तो ये बताया जाता है कि ये जो हम आपको बता रहे थे कि सर विलियम हेनरी स्लीमन कैसे हम लोगों के, आपके और हमारे बचपन से जुड़े हुए हैं, तो वो इस तरह से जुड़े हैं कि ये वही थे जिन्होंने अपनी बुक्स में ये बताया कि मध्य प्रदेश के जंगलों में ऐसे बच्चे देखने को मिले हैं जिनको भेड़िए पाल रहे हैं, भेड़ियों का जो पूरा परिवार है, वुल्फ पैक होता है, वो पाल रहा है। और ये इन्होंने अपनी किताब में मेंशन किया। इसी के बाद में बताया जाता है कि इससे इंस्पायर्ड होकर रुडयार्ड किपलिंग ने द जंगल बुक लिखी और इसी के साथ में जो मोगली का कैरेक्टर था वो यहाँ से निकला है। तो इस तरह से हम सबके बचपन से जुड़े हुए हैं। ये था आज का एपिसोड, किस तरह से ठग सप्रेशन हुआ, किस तरह से ठगों का दमन हुआ ईस्ट इंडिया कंपनी के दौरान, और किस तरह से एक इतना बड़ा ठग था इन ठगों में जिसने एक रुमाल से 50 सालों तक बिना पकड़े, किसी के पकड़ में ना आया 50 सालों तक जो, और एक रुमाल से 931 लोगों की हत्या की थी। ये थी Thug Behram जमींदार की कहानी।
आगे ऐसे एक और भी एपिसोड हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अपने टॉपिक्स भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उनके ऊपर हम वीडियोस लगातार बनाते हैं। साथ ही ये जो हमारी सीरीज़ है इसके करीबन अब 41 से 42 एपिसोड्स हो चुके हैं। हम आपके लिए ऐसी कई सारी इंटरेस्टिंग स्टोरीज इंडिया की, कई ऐसे सेंसिटिव केसेस, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के कई ऑपरेशंस, मिलिट्री के ऑपरेशंस, कई ऐसे सेंसिटिव इश्यूज पे, केसेस पे वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तमाम सारी इसमें रिसर्च होती है, तमाम सारी बुक्स को पढ़ के, आर्टिकल्स को पढ़ के, उसके बाद में कई आर्काइव्स को देख के आपके लिए ये पूरा वीडियो बनाया जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए और इसके बाद में नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इस पूरी सीरीज़ का playlist का लिंक मिल जाएगा, उसमें जाके और भी आप एपिसोड देख सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए हाथ, अपने आप एपिसोड हमें बताते रहिएगा, हम आपके लिए और भी एपिसोड लेकर आते रहेंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।